So hey guys, what is up? My name is Aman Joshi and I welcome back all of you in my YouTube channel Coding World. तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे 448 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो चुके हैं 63 VIDEOS हमने अपने चैनल पर अपलोड कर दिए। आज का आपने थंबनेल देख ही लिया होगा, हम बात करने वाले हैं Linear probing मेथड पे, जो कि Hashing के अंदर ही आता है। जैसे कि हम जानते हैं हमने लास्ट दो वीडियो में Hashing को स्टार्ट करा था, हमने ये जाना था Hashing क्या होती है और कहीं ना कहीं हमने हैश फंक्शंस के बारे में जाना था, टाइप्स ऑफ hashfunction. अगर आप Linear probing देख रहे हैं तो आई होप आप पहले ये दो VIDEOS कंप्लीट कर चुके हैं हमारी, ठीक है, बिकॉज यार कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें जो हैं वो रिलेट करेंगी आज की इस वीडियो में, तो प्लीज़ इन दो वीडियो को देख लेना, छोटी छोटी VIDEOS है, तभी आपको आज की जो वीडियो है वो क्लियरली बिना किसी प्रॉब्लम के समझ आएगी। अब बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं। तो ये मैंने अपनी पीपीटी खोल ली है, देखो काफ़ी सुंदर पीपीटी आप लोगों के लिए बनाई है, ठीक है, ताकि आपको समझने में कोई प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। अब बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि स्टार्ट करने से पहले आप देख सकते हो हमने CODING WORLD की ब्रांडिंग कर रखी है, जो कि हम हमेशा करते हैं और करते रहेंगे गाइस। अपना चैनल थोड़ा सा प्रमोट करना ही करना है गाइस, ठीक है। तो आज टॉपिक है Linear probing और हमने आपको बता रखा है ये किसके अंदर आता है, Hashing के अंदर। अब स्टार्ट करने से पहले मैंने आपको बताया था Hashing दो टाइप की होती है, कौन कौन सी, एक होती है ओपन Hashing और एक होती है close hashing. अगर आपने लास्ट VIDEOS देखे हैं तो आई होप आपको पता चल गया होगा close hashing के अंदर आती है Linear probing मेथड, ठीक है। क्या है ये, एक मेथड है और किस लिए यूज होता है ये हम आगे देखेंगे, ठीक है। So hashing data structure by Coding World, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास है Table of Content, यानी कि अब हम आज इस वीडियो में क्या-क्या देखने वाले हैं, थोड़ा सा हटके होगा, इंटरेस्टिंग होगा, देखते रहिएगा। सो फर्स्ट होगा हमारा Introduction. हम जानेंगे कि क्या होता है Linear probing, ठीक है, ये जो Linear probing का मेथड है इसकी ज़रूरत क्या है, ठीक है, और ये कहाँ काम आता है, सारी चीज़ें हम जानेंगे। दूसरा हम देखेंगे theory approach. Sir theory approach कहने का मतलब हम ये देखेंगे कि हम थ्योरेटिकली Linear probing को यूज़ करके कैसे क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। मैं आपको क्वेश्चन भी सॉल्व कराऊंगा, ठीक है। क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं, पेन पेपर पे हम इसको सॉल्व करेंगे और जो भी आंसर आएगा, जो भी आंसर आएगा उसको हम क्रॉस चेक करेंगे। सर क्रॉस चेक कैसे कर सकते हैं, हम उसको करेंगे इंप्लीमेंट, किसमें, CODING में, ठीक है। तो इसकी हम coding approach भी देखेंगे। मैं आपको एक यूनिवर्सल, ठीक है, एक मिनट, मैं आपको यूनिवर्सल फॉर्मूला बना के दूंगा, फॉर्मूला या फॉर्मूला कह सकते हो या फिर एक यूनिवर्सल CODE कह सकते हो, जो कि आपको सेम आउटपुट देगा, ठीक है, सेम आउटपुट देगा किसके जैसा, जो हम थ्योरी में इंप्लीमेंट करेंगे, ठीक है। थ्योरी में आपका जो भी आंसर आएगा, अगर आपको चेक करना है तो आप सीधा अपने CODING, मतलब CODING प्लेटफॉर्म या फिर जिसमें भी आप CODING करते हो उसमें उन वैल्यूज़ को डालना और जो आंसर आपका थ्योरी से आया वही आपका CODING से भी आएगा, ठीक है। गाइस बहुत सारे लोगों ने थ्योरी अप्रोच पढ़ा रखी है जिसमें उन्होंने क्वेश्चन सॉल्व करवा रखे हैं Linear probing के, लेकिन coding approach जो है वो बहुत कम YOUTUBE चैनल पर आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। सो ये वीडियो इसलिए खास होने वाली है। अब बिना टाइम वेस्ट करे आगे करते हैं। सो सबसे पहले ये Introduction का हमारे पास पेज आ गया है, काफ़ी ज़्यादा सुंदर पीपीटी लग रही है, ठीक है। यहाँ पे आप हनी बी वाले वो देख सकते हो, ठीक है, डिज़ाइन ये थोड़ा सा इसलिए निकाला मैंने ताकि थोड़ा लुकिंग अच्छा लगे और कुछ नहीं, ठीक है। सो फर्स्ट है हमारा व्हाट इज linear probing. तो गाइज linear probing स्टार्ट करने से पहले हमको ये भी तो पता होना चाहिए कि linear probing है क्या। यहाँ पर मैं अभी फटाफट नाम लिख लेता हूँ, linear probing. तो गाइज linear probing एक ऐसा मेथड होता है, एक ऐसा मेथड होता है जिसको कि हमें यूज़ किया जाता है कोलिजन को रिड्यूस करने के लिए। अब मैंने आपको पिछली वीडियो में बहुत अच्छे से बता रखा है कॉलिजन क्या होता है, ठीक है। तो उसको रिड्यूस करने के लिए क्या हम कोलिजन को 100% खत्म कर सकते हैं? 100% बिल्कुल नहीं, कभी नहीं। कोई भी ऐसा मेथड नहीं है जिसकी वजह से आप कोलिजन को 100% रिमूव कर सको, ठीक है। गाइज लास्ट वीडियो में भी मैंने आपको Linear probing बताया था कि क्या होता है और कैसे होता है। इस बार फटाफट बता देता हूँ, तब आपको समझ आएगा क्या रहेगा, ठीक है। आपके पास एक की होगा, की क्या होता है, कोई भी एलिमेंट, कोई भी इंटीजर एलिमेंट, कोई भी कैरेक्टर, कोई भी एलिमेंट होगा, ठीक है। उसको आप पास करोगे किसके थ्रू, hashfunction के थ्रू, ठीक है। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बता दिया था hashfunction कितने टाइप के होते हैं गाइस, चार टाइप के होते हैं, ठीक है। लास्ट वीडियो को भी साथ साथ लेके चल रहा हूँ मैं, ठीक है। उसको, उससे आपके पास क्या आएगी, एक हैश वैल्यू आएगी। इस हैश वैल्यू को हम क्या बोलते हैं, इंडेक्स वैल्यू भी बोल सकते हैं, जिससे कि हमको क्या पता चल जाएगा कि हमारा जो एरे होगा, हमको एक एरे बनाना पड़ता है ना वैल्यू को स्टोर करवाने के लिए, वो कौन सी लोकेशन पे स्टोर होगा वो कौन बताएगा, आपका हैश वैल्यू, और वो कहाँ से निकल के आएगी, hashfunction के थ्रू, ठीक है। अब मान लो आपके पास कोई भी की है, आपने उसको hashfunction के अंदर डाला, ठीक है, एक मैथमेटिकल फॉर्मूला हुआ, ठीक है, यानी कि एक सॉल्व हुआ। अब फॉर एग्जांपल मैं डिवीजन मेथड ही उठा लेता हूँ, ठीक है। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बता रखा है बहुत अच्छे से डिवीजन मेथड क्या होता है, ठीक है। उसके थ्रू आपके पास एक वैल्यू आई, ठीक है, आपने उसको अपने इसके अंदर डाल दिया, ठीक है। आप ध्यान से सुनना, Linear probing का कहाँ रोल आया, अभी तक Linear probing आया नहीं आया, क्यों? क्योंकि ये तो सिंपल Hashing टेक्निक है, ठीक है। तो Linear probing कहाँ है, यहाँ पर है। सुनो, मान लो पहली आपकी की वन आई, ठीक है, की वन आपने जो डाला, अब डाला आपने की टू, यानी कि एक दूसरा एलिमेंट डाला, मान लो उसका भी, उसका भी क्या हुआ, सेम आ गया इंडेक्स नंबर। ये कौन से, कहाँ से स्टार्ट होता है, array zero one two three four five and six, ठीक है। मान लो ये फर्स्ट वाली लोकेशन पे की टू वाला भी आ गया, अब क्या ये दोनों साथ में रह सकते हैं? कभी नहीं रह सकते, ठीक है। तो यहाँ पर आता है Linear probing. Linear probing क्या करेगा, की टू को यहाँ से उठाएगा। देखो जो पहले सेव हो गया वो हो गया, लेकिन जो बाद में आएगा उसको बोलेगा कि नहीं भाई तुम यहाँ पे नहीं रहोगे, तुम अगली वाली लोकेशन पे जंप करके चेक करो, चेक करो क्या ये खाली है। अगर ये खाली है ये लोकेशन तो यहाँ पर की टू आ जाएगी, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे भी खाली नहीं है, मैं इसको काट देता हूँ, ठीक है। वो नेक्स्ट वाली लोकेशन पे जंप करेगा, ठीक है, की टू यहाँ पे आ जाएगा अगर खाली हुआ तो, अगर नहीं हुआ तो यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर। फॉर एग्जांपल आप बोलोगे सर सिक्स के बाद फॉर एग्जांपल कहाँ जाएगा, सेवन वाला लोकेशन तो है ही नहीं, तो सिक्स के बाद हम ऐसा CODE लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि थ्योरी में तो हम अपने मन से जो चाहे वो कर सकते हैं, लेकिन CODING में हम ऐसा CODE लिखेंगे कि सिक्स के बाद डायरेक्ट वो जीरो पे जंप करेगा और यहाँ पर फिर चेक करेगा, ठीक है। तो ऐसे हम कॉलिजन को रिड्यूस करेंगे। तो इसका Linear probing का एक फॉर्मूला होता है, ठीक है, एक फॉर्मूला होता है, इसको आप नोट डाउन कर लेना, ठीक है, और समझ समझा दूंगा बाद में। U plus I, U plus I bracket में मॉडुलस टेन, ध्यान से देखो, u plus I modulus ten. Sir ये u क्या है, i क्या है? I कुछ भी नहीं है गाइस। I आपका i is equal to zero से लेकर आपका जो भी ये इंडेक्स नंबर है, मान लो सिक्स तक, ठीक है, सिक्स तक जाएगा, जीरो टू सिक्स, या फिर m माइनस वन मान लो। M क्या है सर? M आपका ये है टोटल इंडेक्स नंबर। M क्या आएगा? एरे का साइज मान लो सात है, ठीक है, तो सेवन माइनस वन तक जाएगा i, जीरो से लेकर सेवन माइनस वन तक, यानी कि सिक्स तक, ठीक है। आई कुछ नहीं है, बस ये है, और आई इंक्रीमेंट करेगा जीरो, अगली बार वन, अगली बार टू, थ्री, फोर। और सर ये यू क्या है अभी आगे पता चल जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बिना टाइम वेस्ट करें। सो, अब Linear probing को कंसेप्ट से समझने से अच्छा हम एक काम करेंगे कि हम एक क्वेश्चन उठा लेते हैं डायरेक्ट, ठीक है। इस क्वेश्चन में मैं आपको Linear probing अप्लाई करके दिखाऊंगा, ठीक है, क्योंकि आपको पेपर में ऐसे ही क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है, कोई थ्योरी ज़्यादा आपसे पूछेगा नहीं, ठीक है। सो, बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं। You have provided with a, ठीक है सर, ये ए क्या है? Nine, ten, three, fifteen, six, eleven, seven, twelve. अब थोड़ा खुद ध्यान दो यार, यहाँ पे इंटीजर वैल्यू लिखी हुई है तो ये क्या होंगी? की ही तो होंगी। आप इसको की बोल लो या एलिमेंट बोल लो, आपकी मर्जी है, ठीक है, कुछ दोनों के दोनों सही हैं, ये आपकी एलिमेंट्स हैं, ठीक है। एंड एच के, एच ब्रैकेट में के is equal to two K plus three. Sir ये अजीब सी चीज़ क्या है, इसको अभी के लिए थोड़ा सा भूल जाओ, इसको बस आप मान लो ये है हैश इक्वेशन, ये क्या है? हैश इक्वेशन, ठीक है, अभी याद कर लो। Also the size of array, array, array का साइज क्या है? M is equal to ten. अब बिना टाइम वेस्ट करे सबसे पहले एक छोटा सा काम कर लो कि एक टेन साइज का एरे बना लो, ठीक है, टेन साइज का एरे बना लो। अब सर ये क्यों बनाना है, ये बना के रखो, आपको समझ आ जाएगा, ठीक है, बाद में समझ आ जाएगा। Zero one two three four five six seven eight nine, ठीक है, ये तीन और नीचे आ जाएगा, यहाँ तक आ जाएगा, ठीक है। टेन साइज का एरे आपको हमेशा एम के थ्रू डिनोट करना होगा अपना साइज ऑफ एरे, ठीक है, ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो, बिकॉज पीछे जो फॉर्मूला है ना, फॉर्मूले जो भी आएंगे वो सारे इसी के रिकॉर्डिंग है। Solve the above question using linear probing method. उसने बोला इस क्वेश्चन को Linear probing मेथड से सॉल्व करो, theoretically as well as practically. Coding, coding वाला जो है वो अगली पार्ट में आएगा, ठीक है, या तो इसी वीडियो के पीछे आएगा या तो सेकंड पार्ट इसका हम अलग से बना लेंगे। अभी पहले हम थ्योरी समझते हैं। प्रोसीजर क्या है, सबसे पहले की को समझो, ये सारी की हैं, हमें पता चल चुका है, ठीक है। सेकंड पॉइंट क्या है, you must know hashfunction method. क्या यहीं यहाँ, यहाँ कहीं पे भी hashfunction की बात हुई है? hashfunction मेथड हमने चार टाइप के पढ़े थे, कहीं भी यहाँ लिखा है? नहीं लिखा। तो बाय डिफॉल्ट याद रखना, कभी भी अगर hashfunction की मतलब यहाँ पर मेथड नहीं लिखा होगा तो बाय डिफॉल्ट आप क्या लोगे, division method को अप्लाई करोगे बाय डिफॉल्ट। ये एक रूल है, ठीक है आपका। अगर फॉर एग्जांपल उसने बोल दिया कि division method नहीं, तो आपको यहाँ ऐसा लिखा आएगा यूज मल्टीप्लिकेशन मेथड, ठीक है, मल्टीप्लिकेशन मेथड, या फिर बाकी के दो और होते हैं, कौन कौन से, एक्सट्रैक्ट मेथड और मिड स्क्वायर वैल्यू मेथड, ठीक है। ये दो, ये दो मेथड ज़्यादा पूछे नहीं जाते, मेनली ये दो ही पूछे जाते हैं और उसमें भी division method ज़्यादा पूछा जाता है, ठीक है। तो हम ये जो क्वेश्चन है उनको division method से ही सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो division method में आई होप आपको याद होता होगा, हम कोई भी की लेते थे, ठीक है। division method में क्या करते थे हम, division method, इसमें हम क्या करते थे, एक मिनट, division मेथड में हम कोई भी अपनी की लेते थे, ठीक है, की लेते थे और मॉड कर देते थे टेन का, जो भी वैल्यू आती थी वो हमारी क्या होती थी, इंडेक्स वैल्यू होती थी, ठीक है, यही हम करते थे ना। तो यहाँ पर हमारी की क्या है, पहली की क्या है, देखो ध्यान दो, पहली की क्या है, नाइन है, तो आप क्या करोगे, नाइन मॉडुलस टेन करोगे, ठीक है, नाइन मॉडुलस टेन नहीं, ये गलत हो जाएगा। क्यों होगा सर, पीछे चलते हैं ध्यान से। आपने की लिया, ठीक है, की को पास करा hashfunction में, hashfunction में क्या यूज कर रहे थे, division मेथड। लेकिन यहाँ पर एक चीज ध्यान दो, यहाँ पर ये भी तो दे रखा है, ये क्या है, हैश इक्वेशन। सर अब ये हैश इक्वेशन नई चीज़ क्या आ गई, कभी भी आपको hashfunction से अप्लाई करने से पहले कभी भी हैश इक्वेशन गिवन हो तो आप उससे पहले वैल्यू निकालोगे। सर कहने का मतलब जो भी आपको की गिवन होगी उसको आप के की जगह रखोगे, के की जगह, ठीक है, के की जगह कोई भी वेरिएबल हो सकता है, कुछ भी अंट संट, मतलब ए बी सी डी कोई भी वेरिएबल नाम से हो सकता है। तो यहाँ पे पहली की क्या हमारी नाइन है, ठीक है, तो two multiply by nine plus three, क्या आंसर आएगा, ट्वेंटी वन आंसर आएगा। ये जो ट्वेंटी वन है इसको आपको hashfunction को प्रोवाइड करनी है, और hashfunction अभी क्या है आपका, division मेथड पे अप्लाई हो रहा है। तो यहाँ नाइन की जगह क्या आएगा गाइस, यहाँ पे आएगा ट्वेंटी वन, इसको काट देते हैं, यहाँ पे आएगा ट्वेंटी वन, इसको मैं मिटा ही लेता हूँ ना, एक काम करते हैं इसको मिटा लेते हैं, अच्छा नहीं लग रहा, ठीक है, ओके, यहाँ पर पेन ले लेता हूँ मैं, twenty one, twenty one mod ten, इसके बाद हमें क्या वैल्यू मिलेगी, hashfunction से जब आपने division मेथड अप्लाई किया तो क्या आएगा, यहाँ पे वन बचेगा। सर वन क्यों बचेगा, फिर से बता देता हूँ, यहाँ पर, यहाँ पे कर लें, यहाँ पे कर लेते हैं, यहाँ पे थोड़ी जगह कम है। टेन को जब आप डिवाइड करोगे किससे, ट्वेंटी वन से, ठीक है, तो क्या वैल्यू बचेगी आपकी, टेन टू जा ट्वेंटी, आपका रिमाइंडर क्या बचा, सिर्फ वन बचा ना, तो ये जो वन है यही मॉडुलस का आंसर आता है। तो ये वन क्या है, ये आपकी इंडेक्स वैल्यू है, यानी कि वन पे क्या स्टोर होगा, कौन सी की, नाइन स्टोर होगा। समझ आया? इसी इसी तरह आप सबको स्टोर करवाओगे। कितने एलिमेंट है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यहाँ पे कितने स्टोर, यार सर यहाँ पे तो दस, दस ब्लॉक हैं, ठीक है, तो दो ब्लॉक ऐसे रहेंगे जो आपके एम्प्टी रहेंगे, खाली रहेंगे बिल्कुल, ठीक है। चलो अब बिना टाइम वेस्ट करे अगली वाली की लेते हैं। आगे क्या हमारे पास जगह है, अरे बिल्कुल जगह है, बहुत जगह है, ठीक है। चलो हमने सबसे पहले यहाँ पे की को मेंशन कर लो। एक टेबल आप हमेशा बनाओगे पेपर में, जब भी आप यूनिवर्सिटी एग्जाम में पूछा जाएगा तो आपको टेबल जरूर बतानी है, ठीक है। तो यहाँ पे की लिख लो, पहली की है नाइन, फिर टेन, फिर थ्री, जिस सीक्वेंस में है उसी सीक्वेंस में लिखना गाइस, नहीं तो आपका ये गलत हो जाएगा, ठीक है। Eleven seven twelve, okay. So सबसे पहले कि हमने तो लोकेशन निकाल दी वन आएगी, ठीक है। चलो दूसरी ए, एक डायग्राम बना देता हूँ यहाँ पे ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। यहाँ पे आपकी टू के प्लस थ्री, ठीक है। डायग्राम बनाओगे गाइस तो ज़्यादा आसान रहेगा आपके लिए, ठीक है। तब ऐसे क्या होता है, इससे प्रॉब्लम नहीं आती, ठीक है। ये आपकी इंडेक्स वैल्यू, इंडेक्स वैल्यू, ठीक है, समझ जाना। और इसको आप डालोगे सीधा एरे के अंदर, ठीक है। एरे, एक एरे बना दिया मैंने छोटा सा, ये खाली समझने के लिए गाइस और कुछ नहीं।
ठीक है। तो अब अगली वैल्यू नाइन तो हमने एलोकेट कर दिया, नाइन कहाँ होगा, वन वाली लोकेशन पे, zero one two three four five, पीछे पीछे कर लेंगे, यहाँ पे सेव कर लेंगे, ठीक है। चलो अब अगली वैल्यू क्या थी, टेन है, ठीक है। तो आप जो आपकी की वैल्यू है टेन, उसको आप क्या करोगे, ठीक है, ध्यान से सुनना, उसको आप पास करोगे, ये है आपकी के टू, के टू, ठीक है। ये क्या है, नाइन वाली क्या थी, के वन, ठीक है, टेन वाली क्या है, के टू, ये वाली क्या है, के थ्री, ठीक है। आई जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है, तो आप इसको क्या करोगे, के टू के लिए आप इसको प्रोवाइड करोगे किसमें, इस वाले मेथड में, डिवीजन मेथड में, ठीक है। तो ये इसके पास गया, टेन इसके पास गया। सबसे पहले आपकी क्या वैल्यू निकल के आई, टू के प्लस थ्री, ठीक है। के की वैल्यू क्या है इस बार, टेन है, तो two multiplied by ten plus three, कितना आंसर आएगा, ये आएगा ट्वेंटी थ्री, ठीक है। तब ट्वेंटी थ्री को आप किस में पास करोगे, hashfunction में, जो कि क्या है, डिवीजन, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं डिवीजन मेथड। इसमें हम क्या करते हैं, ट्वेंटी थ्री मॉडुलस टेन होगा, ठीक है। यहाँ से हमारे पास क्या रिमाइंडर बचेगा, थ्री रिमाइंडर बचेगा। तो ये कौन सी लोकेशन पे जाके स्टोर हो जाएगा, थ्री वाले पे, क्या था, टेन, ठीक है, ओके। अब ऐसे ऐसे करके हम सबका निकालेंगे, ठीक है। के थ्री के लिए भी निकाल लेते हैं, थ्री है, ठीक है, के थ्री थ्री है, इसको आप पास करोगे टू के प्लस थ्री में, तो क्या आपके पास वैल्यू आएगी, three plus three, two three जा सिक्स, ये बचा नाइन, ठीक है। अब आप, आप तो जानते हो जब भी टेन से छोटा कोई नंबर आएगा तो रिमाइंडर वही रहेगा, ठीक है। तो ये नाइन्थ वाली पोजीशन पे जाके स्टोर हो जाएगा, क्या, थ्री, ठीक है, ये थ्री स्टोर हो जाएगा। उसके बाद फिफ्टीन है, सिक्स है, इलेवन है, सेवन है, ट्वेल्व है, सबके लिए हम ऐसा करते रहेंगे। पीछे जगह है, बहुत बढ़िया, पीछे भी जगह है, ठीक है, हम तो पीछे कर सकते हैं ये सारी कैलकुलेशन, ठीक है। अगला कौन सा है, फिफ्टीन, ठीक है। तो के कौन सा है, one two three four, K four is equals to fifteen. ऐसे ही आपको पेपर में क्वेश्चन सॉल्व करना है, ठीक है। आप जैसे ही ऐसा करोगे तो आपका ईजिली, ईजिली जो है वो पूरा क्वेश्चन जो है वो सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पे के की जगह फिफ्टीन रखो प्लस थ्री, ठीक है, ये हो जाएगा थर्टी प्लस थ्री, आंसर है थर्टी थ्री, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखना, अब जो मेन चीज़ें अकर हुई है वो यहाँ से हुई है, ठीक है। इसको आप मॉड करोगे टेन के साथ, आंसर क्या आएगा, थ्री। गाइस थ्री लोकेशन पे तो ऑलरेडी टेन बैठा हुआ है, आप क्या करें, देखो आ गई ना प्रॉब्लम। तो प्रॉब्लम को ऐसे आपको सेम करना है, ठीक है। फिफ्टीन के लिए आई है ये प्रॉब्लम, ठीक है, कहाँ पे आई है, फिफ्टीन के लिए, यहाँ पे आई है थ्री। अब हो गया है कोलिजन अकर, ठीक है। यहाँ पे टेन स्लैश फिफ्टीन लिख सकते हो आप, टेन स्लैश फिफ्टीन नहीं लिख सकते, ये कई बार बता चुका हूँ। तो सर हम क्या करेंगे, अब आप निकालो formula u plus I modulus ten. Sir u plus I modulus ten क्या है ये, ठीक है, अभी बताता हूँ। ये जो आप निकाल रहे हो ना टू के प्लस थ्री, ये कुछ नहीं, ये यू है, ठीक है। तो u plus I modulus ten, u plus I modulus ten, ठीक है। तो यू की वैल्यू क्या आई है आपकी, थर्टी थ्री आई है सर, ठीक है। आई की वैल्यू स्टार्टिंग में क्या थी, मैंने आपको क्या बोला था, आई की वैल्यू कहाँ से जाएगी, जीरो से लेकर सिक्स तक जाएगी, ठीक है। तो आई की वैल्यू जीरो मॉडुलस टेन, ठीक है, निकालो कितना आया, थर्टी थ्री मॉडुलस टेन, ये आया थ्री। सर अभी भी तो, अभी भी क्लैश हो रहा है, ठीक है। तो इस बार आई की वैल्यू इंक्रीमेंट हो जाएगी, इस बार आई की वैल्यू हो जाएगी वन, ठीक है, इंक्रीमेंट होके ये हो जाएगा u प्लस आई की वैल्यू क्या आएगी, रुको यहाँ पे यू की वैल्यू भी रख देते हैं, थर्टी थ्री प्लस वन, ठीक है, मॉडुलस टेन। ओके सर ये हम कर दिया। यहाँ पे क्या आएगा, थर्टी फोर मॉडुलस टेन। अब इसका रिमाइंडर क्या बचेगा, फोर। अब जाके चेक करो, फोर्थ लोकेशन खाली है, यस सर फोर्थ लोकेशन खाली है, तो यहाँ आ जाएगा फिफ्टीन, ठीक है, यहाँ से हटके फिफ्टीन कहाँ आ जाएगा, नीचे, ये आपको स्टोर कर देना है, ठीक है। तो ये आपका हो चुका है। अब आगे बढ़ते हैं, के फाइव, आपको पहली, पहली खाली लोकेशन जैसे ही मिलेगी वहां पे आप अपने की को स्टोर कर दोगे गाइस, ठीक है। यही आपका रूल है और यही करना है आपको। U is equals to two K plus three, K की वैल्यू क्या है इस बार, सिक्स है सर, ठीक है, तो six plus three, two six जा ट्वेल्व और थ्री मिला फिफ्टीन, ठीक है, फिफ्टीन। उसके बाद division method, division D M लिख रहा हूँ मैं, ठीक है, समझ जाना, फिफ्टीन मॉडुलस टेन, ठीक है, क्या आंसर आएगा आपका, फाइव। तो क्या फिफ्थ लोकेशन पर कोई है, नहीं है, तो अभी तो आप आराम से इसको स्टोर कर सकते हो, ठीक है, बिना किसी प्रॉब्लम के। आपको ये फॉर्मूला कब अप्लाई करना है, जैसे ही कोलिजन अकर होगा वैसे ही, ठीक है, जब तक कोलिजन अकर नहीं होता तब तक आपको ये करने की जरूरत नहीं है। अब के सिक्स पे चलते हैं, क्या है के सिक्स, इलेवन है हमारा एलिमेंट, तो u is equals to two, यहाँ पे के की जगह इलेवन प्लस थ्री कितना हो गया, ट्वेंटी टू, कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव हो गया ना, ठीक है, तो ट्वेंटी फाइव। उसके बाद डी एम निकालेंगे, यानी कि डिवीजन मेथड करेंगे, तो ट्वेंटी फाइव मॉडुलस टेन जैसे ही करेंगे हम तो क्या हो जाएगा, आंसर क्या आ रहा है हमारे पास, फाइव आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे मेरे को लगता है फाइव वाले पे क्लैश हो गया, ठीक है, फाइव पे ऑलरेडी सिक्स बैठा है, तो आप क्या करोगे, सबसे पहले आप ये फॉर्मूला निकालोगे, ठीक है, ठीक है, इसको मैं इसको मिटा दूं ऊपर वाले को, चलो ठीक है मिटा देते हैं। अब ऊपर वाले की क्या ज़रूरत है, ठीक है, फटाफट इसको मैं मिटा देता हूँ। गाइज आपको ये Linear probing का मेथड सिर्फ तभी अप्लाई करना है जैसे ही आपका कोलिजन अकर होता है। जब तक कोलिजन अकर नहीं होगा तब तक तो सारी चीज़ें बढ़िया चल रही है, आपको क्या मेहनत करने की क्यों ज़रूरत है, ठीक है। कोलिजन अकर हो गया तो अब आप क्या करोगे, फॉर्मूला निकालोगे। फॉर्मूला क्या था सर आपका, Linear probing का फॉर्मूला था u plus I modulus ten. Sir इस बार आई की वैल्यू क्या होगी, जीरो से ही स्टार्ट होगी, हर वैल्यू के लिए आई जीरो से ही स्टार्ट होगा। जैसे ही नया एलिमेंट आएगा, की नई होगी तो आई भी उसके लिए जीरो से ही स्टार्ट होगा, ठीक है। सर you की वैल्यू क्या थी बताओ, यू की वैल्यू क्या आई है हमारी, सर ट्वेंटी फाइव आई है, ठीक है। तो यहाँ आप करोगे ट्वेंटी फाइव प्लस, देखो आई स्टार्टिंग में जब जीरो रहेगा तो फाइव ही आंसर आना है, तो हम चलो ठीक है जीरो से ही कर लेते हैं, ठीक है। आपको पेपर में ऐसे ही लिखना है गाइस, तभी आपको मार्क्स मिलेंगे, तभी सामने वाले टीचर को पता चलेगा आपको आता है, ठीक है। तो यहाँ पे तो क्लैशिंग हो रही है, फिर से हम Linear probing निकालेंगे I is equals to one के लिए, ठीक है। तो u की जगह सीधा पच्चीस रख दो, प्लस i की वैल्यू वन कर दो, मॉडुलस टेन। ये फॉर्मूला आप अप्लाई करो, कभी भी आपका आंसर गलत नहीं आएगा, मैं गारंटी लेता हूँ गाइस, ठीक है। और यूनिवर्सिटी में भी ऐसे ही सॉल्व करना है, आपको कोई भी नहीं रोक सकता। यहाँ पे आंसर क्या है, सिक्स आया आपका, ठीक है। सिक्स वाली लोकेशन खाली है, बिल्कुल खाली है सर, तो यहाँ पर इलेवन को डाल दो, ठीक है। ऐसे ऐसे करके अब सेवन और ट्वेल्व के लिए भी निकालो। अब ये तो आपकी की सेवन क्या है, ठीक है, की सेवन है आपकी सेवन, ठीक है, सेवन है आपकी की सेवन। उसके बाद आपने यू निकाला, यू क्या था आपका टू के प्लस थ्री, ठीक है, के की वैल्यू क्या थी टू सेवन प्लस थ्री, कितना हो गया टू सेवन फोर्टीन, फिफ्टीन सिक्सटीन सेवनटीन, ठीक है, सेवनटीन हो गया। तो यहाँ पर आप डी एम लगा दो, इस पर डिवीजन मेथड लगा दो, ठीक है गाइज, ये आप पूरा पूरा आपने इससे लिख लेना ये, ठीक है, मेरे को बार बार लिखने की ज़रूरत नहीं है, मेरे को तो आपको बस समझाना है मेन चीज़, ठीक है। सेवन आया, क्या सेवन वाली लोकेशन खाली है? बिल्कुल खाली है, तो यहाँ पे आप सेवन को प्लेस कर दो, ठीक है। उसके बाद आपके पास आता है ट्वेल्व, आखिरी है जो की एट, ट्वेल्व है आपकी, ठीक है। U is equals to two K plus three निकाला आपने, ठीक है, टू के की जगह ट्वेल्व डाल दो प्लस थ्री, यहाँ पे क्या हो गया ट्वेंटी फोर प्लस थ्री कितना हो गया ट्वेंटी या ट्वेंटी सेवन, ठीक है। देखो हाँ हो गया ना, फिर से आ गया। अब डी एम निकालो इसका, क्या आएगा ट्वेंटी सेवन मॉडुलस टेन। अब आपको पता है क्या होने वाला है, कोलिजन अकर हो गया, ये ये तो साफ साफ दिख रहा है, ऊपर ही हो रखा है, ठीक है, तो पीछे जाके चेक करने की जरूरत नहीं है। अब जैसे ही कोलिजन अकर होगा आप इसके लिए एलपी निकालोगे, ठीक है, तो यहाँ पे आप लिखोगे Linear probing, ठीक है, you plus formula बार बार लिखना गाइस, फॉर्मूला तो लिखना ही पड़ेगा आपको, ठीक है, for I is equals to zero, same वही आएगा, ठीक है, यही प्रॉब्लम आएगी, twenty seven plus zero modulus ten, ठीक है, ओके, तो आपका क्या आया सेवन आया आपका आंसर, ठीक है, तो ये तो गलत हो गया। फिर आपने एलपी निकाला for I is equals to one, I one के लिए u plus I modulus ten, ठीक है, यहाँ पे ट्वेंटी सेवन। आप गाइज एक चीज़ चेक कर रहे हो, जैसे जैसे आई बढ़ रहा है हम क्या कर रहे हैं, एक एक जंप मार रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे। तो Linear probing में यही करना होता है, मैंने आपको बताया था ना नॉर्मली कि आपको क्या करना होता है, जंप मारना होता है अगली लोकेशन पे। तो हम देखो पहले सेवन था फिर एट है, अगर ये भी फॉर एग्जांपल भरा होगा तो हम अगला जो आंसर आएगा वो नाइन के लिए आएगा, देखना, ठीक है। लेकिन ये एट वाला लोकेशन खाली है तो यहाँ पे आ जाएगा ट्वेल्व। देखो हमारी क्या सारी एलिमेंट, सारी कीज खत्म हो गई, सारी कीज हमारी कंप्लीट हो गई। देखो आठ कीज थी ना, तो one two three four five six seven eight, आठ ही एलिमेंट है और ये दो खाली है। सर अब जो ये खाली वाली हैं इनका क्या होगा, इनकी जगह आप डैश डाल दो, इनकी जगह आप डैश डाल दो, ठीक है। ये डैश डालना है, मैं अपने मन से नहीं कह रहा, आपको ये डालना है, ठीक है। यूनिवर्सिटी में जब भी एग्जाम होगा तो ऐसा दिखाना है आपको, शो करना है। और जो आपका अब आंसर आप लिखोगे, ठीक है, थ्योरेटिकल आंसर जो आपका आया है वो आपका ये आया, ध्यान से सुनना, dash comma nine comma dash, ठीक है। आप ऐसे दिखाओगे कि आपका आंसर ये आया है dash comma nine comma dash comma ten fifteen, ठीक है, कॉमा मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गाइस, ठीक है। अगला आया आपका टेन, ठीक है, उसके बाद आया आपका फिफ्टीन, ठीक है, कॉमा, उसके बाद आया आपका सिक्स, उसके बाद आया आपका इलेवन, ठीक है। ये गाइस इसी सीक्वेंस में होना चाहिए, जिस सीक्वेंस में आपने एरे के अंदर इनको स्टोर करा है उसी सीक्वेंस में ये आपको शो होने चाहिए, ठीक है। तो आपका आंसर जो आया, आपका जो आंसर आया Linear probing के बाद, यानी कि आपने जब कोलिजन को रिड्यूस करा तो कोलिजन को रिड्यूस करके ये आपका आंसर है फाइनल आंसर। इसको आप डैश करके शो करोगे गाइस, ठीक है। तो थ्योरेटिकल आंसर हमने Linear probing को यूज करके निकाल दिया है गाइस, जिसमें हमने डिवीजन मेथड को यूज करा बाय डिफॉल्ट। आई होप आपको प्रॉब्लम नहीं आई होगी। चलो अब यहाँ पे इस टेबल को भी भर देते हैं फटाफट, ठीक है। नाइन की लोकेशन क्या आई, वन, टेन की लोकेशन क्या आई फटाफट बताओ, थ्री, ठीक है।
थ्री की लोकेशन क्या आई? नाइन। फिफ्टीन की लोकेशन क्या आई? फिफ्टीन किस लोकेशन पे है? फोर्थ वैल्यू पे, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा फोर। ये आपको टेबल भरनी है गाइस, ठीक है, ये टेबल भी चेक करी जाती है। और की सिक्स, सिक्स कहाँ पे आया? फाइव पे, ठीक है। उसके बाद इलेवन कहाँ पे आया आपका? इलेवन आया सिक्स वाली लोकेशन पे, सेवन कहाँ आया? सेवन पे ही आया था, ट्वेल्व कहाँ आया था? एट पे आया था, ठीक है। तो गाइज ये टेबल भी आपको फिल करनी पड़ेगी, अगर नहीं करोगे तो प्रॉब्लम आ जाएगी। अब गाइज एक और चीज़ ध्यान देना, ठीक है, यहाँ पर मैं आपको एक अच्छी चीज़ बता देता हूँ। आपको यहाँ पर प्रोब्स भी निकालने होते हैं। सर अब ये प्रोब्स नाम की क्या नई चीज़ है? प्रोब्स यानी कि आपको लोकेशन निकालने के लिए कितनी बार, कितनी बार आपको ये फॉर्मूला, एलपी का फॉर्मूला प्रोवाइड करना पड़ा, ठीक है। देखो हर कीज के लिए मिनिमम एक होता है, ठीक है। मैंने आपको यहाँ पे दिखाया था ना, जब हम आई को जीरो ले रहे थे, तो जब हम जीरो ले रहे थे तो आंसर वही आ रहा था जब क्लैशिंग हो रही थी, कोलिजन हो रहा था। अगर कोलिजन नहीं भी हो रहा होता तो भी हम आई को जीरो लेके चलते हैं। तो मिनिमम एक बार आपको ढूंढना पड़ा नाइन के लिए इस पूरे एरे में जगह, एक बार तो ढूंढना ही पड़ा स्टार्टिंग वाला, ठीक है। अच्छा, तो उसी तरह टेन के लिए आपने कितनी बार ढूंढा? टेन के लिए आपको कोई प्रॉब्लम आई थी? नहीं आई थी, तो वन, ठीक है। थ्री के लिए आपका कोलिजन हुआ था? नहीं हुआ था, तो वन, ठीक है। अब देखो वन थ्री नाइन फोर, ठीक है, अभी तक अलग नंबर है, जैसे ही सेम नंबर रिपीट होने लग जाए समझ जाना वहां गलती हुई थी, ठीक है। अब यहाँ पर देखो फाइव के लिए क्या आपको प्रॉब्लम हुई थी? हुई थी। फिफ्टीन के लिए देखो, फिफ्टीन के लिए सर कैसे हुई थी मैं दिखाता हूँ आपको। आ, यहाँ पे six seven eleven twelve, okay हम ज़्यादा ही आगे आ गए, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर ये देखो, यहाँ पे कोलिजन हुआ था, नहीं हुआ था, यहाँ पे हुआ था, नहीं हुआ था। फिफ्टीन के लिए कोलिजन हो गया था थ्री पे, ठीक है। तो हमने क्या करा, आई को एक बार चलाया, फाइव आया, कोलिजन हुआ। फिर सेकंड बार जैसे ही हमने फाइव को चलाया, ठीक है, फिफ्टीन वाले को, I is equal to one के लिए, तो यहाँ पे कितनी बार हुआ, एक, एक बार फॉर्मूला रन हुआ, दो बार हुआ, तो यहाँ पे प्रोब्स कितने हो गए, दो, ठीक है। छः को ढूंढने के लिए हमें क्या प्रॉब्लम हुई थी, चलो हम चेक कर लेते हैं। सिक्स को हमारा आया था फाइव, ओके, तो हमारा फाइव आया था, ये इस बिना किसी प्रॉब्लम के हुआ, फर्स्ट टाइम में ही हमको अपना की को स्टोर करने के लिए मिल गया था। फिर हमने डाला इलेवन को, जब हमने इलेवन को डाला तो यहाँ पे देखो कोलिजन हो गया ना आपस में, ऊपर आपस में कोलिजन हो गया एक ही, एक ही लोकेशन के लिए, तो हमने इलेवन के लिए हमने दूसरी बार भी ढूंढा था, ठीक है, तो यहाँ पर दो आ जाएगा, ठीक है। उसी तरह सेवन को ढूंढने के लिए क्या हमको कुछ करना पड़ा था, पीछे चल के चेक करो, सेवन जो था वो पहला एलिमेंट था सेवन पे, तो सेवन हमें एक ही बार में मिल गया, तो यहाँ पे आएगा वन, ठीक है। फिर ट्वेल्व के लिए चेक करो, ट्वेल्व के लिए देखो कोलिजन हुआ था सेवन और सेवन में देखो कोलिजन हुआ ना, तो हमने क्या करा, कितनी बार फॉर्मूला रन करा, एक बार और दो बार, I is equal to zero one. अगर मान लो I is equal to two के लिए भी चले जाता तो यहाँ पे टू की जगह क्या हो जाता, थ्री हो जाता, ठीक है। टू की जगह यहाँ पे क्या लिखते आप, यहाँ पे आप थ्री लिखते। अगर कितनी बार होता तो अगर तीन बार ये रन होता, एक दो, वैसे दो ही बार में आ गया इसलिए यहाँ पे दो आ रहा है, ठीक है, यहाँ पे तीन नहीं आएगा। तो ये जो आपकी टेबल है इसको चेक किया जाता है फाइनल में, मतलब जब आपका यूनिवर्सिटी एग्जाम होगा या फिर कहीं पे भी आपको एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा तो एक ही टेबल चेक करी जाती है। दूसरा आपका ये, ये जो आपका फाइनल आंसर है ये चेक करा जाता है। बीच में तो चलो ये जो चीज़ें हैं ये तो नॉर्मली है, टीचर इस चीज़ को देख के बता देगा कि आपने सही करा है, गलती करी है, नहीं करी है, ठीक है।
अब गाइस हमारा थ्योरी जो है वो पूरा कंप्लीट हो चुका है। आई होप आपको Linear probing की पूरी थ्योरेटिकल वीडियो समझ आ गई होगी। अगर नहीं आई है, कुछ भी प्रॉब्लम है तो कमेंट डाउन में पूछो, ठीक है। अगर आपका कोई भी अपने एंड से क्वेश्चन है, ठीक है, Linear probing का, तो आप हमें या तो इंस्टाग्राम पे भेजो या तो आप हमें ईमेल करो, मतलब आप या फिर कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, कहीं भी पूछ सकते हो, हम आपको रिप्लाई जरूर करेंगे। अब हम इसका लिखने जा रहे हैं CODE, ठीक है। इसका एक यूनिवर्सल CODE लिखेंगे जो कि हमको ऐसा ही आंसर आउटपुट में देगा, ठीक है, सेम आंसर आउटपुट में देगा। वो बेशक टेबल ना दे, लेकिन इस आउटपुट से आप सारी चीज़ें समझ सकते हो, ठीक है। तो इस आउटपुट को हमको निकालना है। अब हम इसकी CODING इंप्लीमेंटेशन करने वाले हैं, ठीक है। अब बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं, ठीक है। Okay guys.